हेलो दोस्तों, मैं सूरज सर आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel Suraj Patel education में। दोस्तों आप लोगों के लिए फिर से एक बार एक गुड न्यूज लेके आ गया हूं। यस दोस्तों, दोस्तों जितने भी F Y B com, F Y B A के स्टूडेंट थे उनको इंतजार था कि सर हमारा एग्जाम का टाइम टेबल कब आएगा। तो दोस्तों आप लोगों के एग्जाम का टाइम टेबल आ चुका है, Mumbai University ने रिलीज कर दिया है। तो चलिए दोस्तों हम डायरेक्टली पेज पर जाते हैं और देखते हैं कि क्या आप लोगों का टाइम टेबल है। F Y B com और F Y B A दोनों स्टूडेंट के बारे में बताने वाला हूँ। वीडियो को एंड तक देखना और ये चैनल अगर और ये इंफॉर्मेशन अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। आपको कोई भी प्रॉब्लम है एमसीक्यूज के रिलेटेड या कुछ भी तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए और इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन भी वीडियो के बीच में देने वाला हूं, तो वीडियो को एंड तक देखना ना भूलें। तो दोस्तों ये जो है ये F Y B com के स्टूडेंट क्या है, ठीक है, CBC बोर्ड के स्टूडेंट के लिए, ठीक है। तो अभी क्या है मैं आपको पूरा दिखा देता हूं। तो मैं नीचे चले जाता हूं। Online exam should be given from nine M to six P M, मतलब दोस्तों आप 9 बजे से लेके 6 बजे के बीच में कोई भी वन आवर सिलेक्ट कर सकते हो और आप अपना एग्जाम दे सकते हो, ठीक है दोस्तों। लेकिन एक चीज याद रखना कि अगर आपने एग्जाम 5:30 को चालू किया, आपका जो Mumbai University का जो प्लेटफॉर्म रहेगा जहां आप एग्जाम दोगे वो 6 बजे क्लोज हो जाएगा। तो अगर आपने 5:30 को चालू किया और 6 बजे वो क्लोज हो गया, मतलब आपको हाफ एन आवर मिला, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी है, Mumbai University की नहीं है। उन्होंने ये इंस्ट्रक्शन पहले ही 3 इंस्ट्रक्शन उन्होंने दे दिया है कि मॉर्निंग 9 से 6 बजे के बीच आप कोई भी एक घंटे का स्लॉट सिलेक्ट कर सकते हो। आपका एग्जाम शेड्यूल ये होने वाला है। अगर आप 5:30 बजे सिलेक्ट करते हो तो शेड्यूल 6 बजे तक का, 6 बजे पोर्टल बंद हो जाएगा, तब आप एग्जाम सिर्फ आधा घंटा ही दे पाओगे और उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी रहेगी। अब बात कर लेते हैं मॉक टेस्ट को लेके। तो दोस्तों मॉक टेस्ट जो आपका है 16 अप्रैल से लेके 19 अप्रैल तक का है, मतलब आप 16 अप्रैल को भी एग्जाम दे सकते हो, 17 को भी दे सकते हो, 18 को भी दे सकते हो, 19 को भी दे सकते हो, 19 के 12 मिड नाइट तक दे सकते हो। देन दोस्तों ये तो एक मॉक टेस्ट का इंपॉर्टेंट था जो काफी स्टूडेंट पूछ रहे थे, तो आप लोगों को बता दिया। अब बात कर लेते हैं टाइम टेबल को लेके। ये मैं बीकॉम स्टूडेंट की बात कर रहा हूँ। 20 अप्रैल से आपका एग्जाम चालू हो रहा है, 9 से 6 बजे का स्लॉट टाइम है जो मैंने अभी आपको ऊपर ही गाइड कर दिया। पहला पेपर है बिजनेस कम्युनिकेशन का, दूसरा है 22 तारीख को एक दिन की गैप दिया हुआ है, सेम टाइमिंग। दूसरा पेपर है बिजनेस Economic, तीसरा है 23 अप्रैल को सेम टाइमिंग जो ऊपर मैंने गाइड किया। फाउंडेशन कोर्स 75 मार्क्स का, 25 मार्क्स खा गया है क्या, वो कहाँ है कैसा है वो मैं आप लोगों को गाइड करने वाला हूँ वीडियो जैसा जैसा मैं नीचे जाता रहूंगा।
लेकिन अब इस वीडियो को कंटिन्यू करने के पहले एक इंपॉर्टेंट चीज बता दूं कि दोस्तों मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अगर दोस्तों आप चले जाते हो तो उधर आपको मेरा ये कांटेक्ट नंबर दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, जो एकदम नीचे है दोस्तों, ठीक है। एक मिनट दोस्तों मैं आप लोगों को दिखा देता हूं, ठीक है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप चले जाना, आपको बहुत इजीली आपको मेरा कॉन्टेक्ट नंबर मिल जाएगा। देख, देख सकते हो दोस्तों ये जो कॉन्टेक्ट नंबर है, उस कॉन्टेक्ट नंबर से दोस्तों अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आता है एमसीक्यूज के रिलेटेड या एग्जाम के रिलेटेड कुछ भी क्वेरी हो तो दोस्तों आप मुझसे बिंदास कांटेक्ट कर सकते हो। मैं आपके प्रॉब्लम का सोल्यूशन देने की फुल ऑन कोशिश करूंगा। और एक इंस्ट्रक्शन है जो दोस्तों आप जरूर फॉलो कीजिए। वो इंस्ट्रक्शन क्या है दोस्तों वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि जैसे कि आप मेरे आ, अपना वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आ जाते हो दोस्तों, तो आपको एक इंपॉर्टेंट काम करना है। वो काम क्या है दोस्तों वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। दोस्तों आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आते ही पहले ही ऊपर Telegram Group दिखेगा, जिसमें आपको Mumbai University और Suraj Patel Education चैनल के लिंक को फॉलो ज्वाइन करके रखना 110%, क्योंकि हर अपडेट आपको यहाँ मिल जाएगा। साथ ही साथ आप जिस स्टैंडर्ड के स्टूडेंट हो, जैसे कि मैं अभी F.Y.B.COM का बना रहा हूं, तो ये वीडियो सीधा F.Y.B.COM के टेलीग्राम चैनल पे चला जाएगा, ना कि S Y, T Y, M Com या एम ए के स्टूडेंट तक का नहीं जाएगा। अब ये F.Y.B.COM नहीं है, F.Y.B.COM के स्टूडेंट हो, मतलब जैसे कि F.Y EXAM लिखा है तो उसमें B.Com हो, B.A हो, BMS हो, BAF हो, ठीक है, BBI हो, ये सभी F.Y के स्टूडेंट इसको ज्वाइन कर सकते हैं। S Y के B.Com, BMS, BAF, BBI, ठीक है, वो S Y को ज्वाइन कीजिए, ठीक है। इसलिए F.Y EXAM लिखा हुआ है, S Y EXAM और T Y EXam, M.Com और M.A अलग है दोस्तों। आप इधर ज्वाइन करोगे आपको हर एमसीक्यूज इधर मैंने प्रोवाइड किया हुआ है। यस दोस्तों, हर एमसीक्यूज मैंने प्रोवाइड किया है। कोई भी प्रॉब्लम होता है आपको मैंने नंबर भी दिया, आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। इधर मैंने एमसीक्यूज के रिलेटेड आपको हर डिटेल दे दिया, हर सब्जेक्ट के एमसीक्यूज मिल जाएगा, चाहे वो B.Com हो, BMS हो, BAF हो, ठीक है दोस्तों। BA के स्टूडेंट के लिए भी आपको उधर मिल जाएगा। आप देख सकते हो कि टेलीग्राम चैनल पे ये देखिए F.Y.B.COM का मैंने एमसीक्यूज प्रोवाइड करवाया है, वीडियो प्रोवाइड करवाया, और ये जो अभी आप टाइम टेबल देख रहे हो ये भी यहीं मिल जाएगा, तो आप जरूर फॉलो कीजिए। अब हम रीडायरेक्ट हो जाते हैं हमारे एग्जाम टाइम टेबल पे। तो दोस्तों ये था टाइम टेबल। दोस्तों इंपॉर्टेंट चीज बताएं तो प्लीज उसे फॉलो करना भूलिए मत, क्योंकि मुझे भी पता चलेगा कि कितने स्टूडेंट F.Y में, S Y में और B.Com में है, मुझे वो क्लियर होगा, कितने BMS में है, कितने BA के स्टूडेंट है, वो सब चीज मुझे उधर से पता चल जाएगा।
दोस्तों 26 अप्रैल को सेम टाइमिंग है, कम्युनिकेशन का पेपर है। 27 को इन्वायरमेंट का एग्जाम है। 28 को मैथमेटिक्स, टाइमिंग सेम है, इसके लिए मैं दोहरा नहीं रहा हूं। 29 को Accounting का पेपर है, Accounting एंड फाइनेंस का, ठीक है। इसके बाद आपका सीधा 4 मई को जो आपका एग्जाम है दोस्तों, वो फाउंडेशन कोर्स का जो इंटरनल टेस्ट है 25 मार्क्स, जैसा कि मैंने ऊपर बताया था 75 मार्क्स का था, 25 मार्क्स खा गया क्या, तो वो 25 मार्क्स इधर आपको दिखेगा, ठीक है दोस्तों। तो आई थिंक कि आपकी ये क्वेरी सॉल्व हो गई होगी। अब बात कर लेते हैं F Y B A के स्टूडेंट के लिए, ठीक है। तो दोस्तों ये भी F Y B A CBC board के स्टूडेंट के लिए है, ठीक है दोस्तों। अभी मैं नीचे आ जाता हूँ आपको और आपको टाइम टेबल दिखा देता हूँ। इनका भी 20 अप्रैल से चालू हो रहा है। सेम स्लो डे टाइमिंग का जो मैंने पहले आपको गाइड किया वही गाइडलाइन इधर भी अप्लीकेबल है। पहला कम्युनिकेशन स्किल है, जिसका दोस्तों मैंने अभी भी बताया कि आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, F Y B A के स्टूडेंट आपको कम्युनिकेशन स्किल के रिलेटेड एमसीक्यू उधर मिल जाएगा। देन उसके बाद है 22 को आपका लैंग्वेज सब्जेक्ट है। देन 23 को 9 से 6 PM तक का फाउंडेशन कोर्स है। दोस्तों अभी भी बोल रहा हूँ फाउंडेशन कोर्स का भी आपका एमसीक्यू उधर दिया गया है, ठीक है। देन उसके बाद आपका मंडे 26 को फिर आपका अपना सब्जेक्ट आ जाता है इंग्लिश, ठीक है, मराठी, उर्दू, जो भी आपका लैंग्वेज सब्जेक्ट आपने जिस सब्जेक्ट से आपने किया हुआ है, इकोनॉमिक्स, हिस्ट्री, साइकोलॉजी, जो भी आपने लिया हुआ है। फिर 27 को आप देख सकते हो दोस्तों, यही फिर से आप लोगों का आ जाता है, ठीक है, साइकोलॉजी आप इधर देख सकते हो। टाइम टेबल मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, टेलीग्राम पे आप लोगों को टाइम टेबल सेंड भी कर देने वाला हूँ, तो आप वहां भी जाके देख सकते हो, ठीक है। देन 28 अप्रैल को फिर से 9 से 6 तक का मराठी, उर्दू, हिंदी, ठीक है, आपका पेपर 1 आप लोगों को दिख रहा होगा, ठीक है। फिर साइकोलॉजी, ठीक है, philosophy, economic, history, politics science, ठीक है। तो ये आप देख सकते हो, आपको मैं पूरा दिखा भी रहा हूँ, आप अपना देख लीजिए कि आपका कौन सा कौन सा सब्जेक्ट है। देन आपका लास्ट पेपर फिर से 4 मई को है फाउंडेशन कोर्स का, ठीक है दोस्तों। तो F Y B A के स्टूडेंट को भी काफी एमसीक्यूज मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। आपको भी मैंने व्हाट्सअप नंबर दिया, अगर आपको भी कोई भी प्रॉब्लम आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो, मैं आप लोगों की भी हेल्प करने के लिए तैयार रहूंगा, ठीक है दोस्तों। तो फिलहाल तो आज के लिए इतना ही, फिर से मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए आपसे अलविदा लेता हूँ। जय हिंद, जय भारत।